गाइस डिस्कस करेंगे National Voters’ Day के बारे में। तो 12वां National Voters’ Day जो है वो अभी रिसेंटली ऑब्जर्व किया गया। National Voters’ Day क्यों ऑब्जर्व करते हैं, तो आपको ध्यान में रखना है कि ये वो दिन था 25 जनवरी का जिस दिन इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, हमारा भारत का जो निर्वाचन आयोग जो है उसकी स्थापना हुई थी, उसका फाउंडेशन डे था, उसकी स्थापना दिवस थी, राइट। कब थी ये? 25 जनवरी 1950 को। तो इसलिए 25 जनवरी को जो है वो National Voters’ Day ऑब्जर्व किया जाता है। बस सिंपल सा एक फैक्ट बस आप ध्यान में रखो, छोटा सा। गाइस आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि 26 जनवरी को ही republic day क्यों मनाया जाता है, तो बहुत इंपॉर्टेंट, अ, क्वेश्चन है गाइस 26 जनवरी। तो 26 जनवरी 1950 को पहला पॉइंट तो ये ध्यान में रखना कि हमने अपने भारत के संविधान को लागू किया था, हमारा भारत का संविधान लागू हुआ था 26 जनवरी 1950 को, पहला पॉइंट। अब सवाल ये उठता है कि 26 जनवरी ही क्यों, क्यों इस डेट को चूज किया गया? तो 26 जनवरी 1930 को हम लोगों ने घोषणा कर दी थी कंप्लीट इंडिपेंडेंस की, कंप्लीट पूर्ण स्वराज की हमने घोषणा कर दी थी। हमारी जो कांग्रेस थी उन्होंने कोलोनाइजर से पूर्ण स्वराज की घोषणा कर दी थी, कंप्लीट फ्रीडम कंप्लीट इंडिपेंडेंस की घोषणा करी थी 26 जनवरी वाले दिन 1930 को। तो जो हमारे ड्राफ्टिंग कमेटी के जो मेंबर्स थे, जो कॉन्स्टिट्यूशन को बना रहे थे, उनके दिमाग में एक विचार आया कि संविधान को स्वतंत्रता की लड़ाई में विशेष महत्व रखने वाले दिन लागू किया जाना चाहिए, कि संविधान हम उसी दिन लागू करेंगे जिस दिन पास्ट में हम लोगों ने एक विशेष लड़ाई लड़ी थी कोलोनाइजर्स के अगेंस्ट, इस देश को आजाद करने के लिए। तो इस, इसी तरीके से हमने देखा कि 26 जनवरी को जो है वो, अ, डेट डिसाइड की गई और 26 जनवरी को हम republic day मनाते। तो आपको सिंपल सी चीज ये ध्यान में रखनी है कि 26 जनवरी 1930 को पूर्ण स्वराज दिवस घोषित किया गया था। Complete freedom complete independence coloniser से कांग्रेस ने डिक्लेयर कर दी थी। और फिर जब हमारे देश को आजादी मिली थी, अब हमारे देश को आजादी मिल गई थी 1947 में, राइट, 15 अगस्त 1947, तो इंडिया को आजादी मिल गई। बट प्रॉब्लम ये थी कि 15 अगस्त को तो आजादी हमें मिल गई, बट हम चाह रहे थे कि यार कोई ना कोई एक ऐसी डेट होनी चाहिए पास्ट की कि जिस दिन हम लोगों ने एक बहुत बड़ा अचीवमेंट हासिल किया था, तो उसी डेट के अवसर पर हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को हमें लागू कराना है। तो यही हमारे कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स जो थे उन्होंने ये चीज सोची, राइट। तो ऐसे करके 26 जनवरी डेट जो है वो ऐड कर दी गई कि इसी दिन हम जो है वो अपना कॉन्स्टिट्यूशन अडॉप्ट करेंगे, राइट, कॉन्स्टिट्यूशन लागू करेंगे। तो ये चीज हुई। और इसी दिन इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट जो है गाइस उसको निरस्त कर दिया गया, भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम को निरस्त कर दिया गया और भारत को एक लोकतांत्रिक गणराज्य के रूप में घोषित किया गया, एक डेमोक्रेटिक रिपब्लिक के रूप में इंडिया को जो है वो घोषित किया कि इंडिया जो है वो अब ब्रिटिश क्राउन के अंडर नहीं है, इंडिया एक इंडिपेंडेंट कंट्री है। तो ये घोषणा जो करी थी वो 26 जनवरी को हमने republic day वाले दिन जो है वो कर ली थी, राइट। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज थी गाइस जिसके बारे में आपको ध्यान में रखना है। सिर्फ पूर्ण स्वराज दिवस ध्यान में रखो कि इस ये दिवस 26 जनवरी 1930 को मनाया गया था और हम ये चाह रहे थे कि जिस दिन हम अपने कॉन्स्टिट्यूशन को एडॉप्ट करें, लागू करें, वो एक ऐसा दिन होना चाहिए कि जिस दिन पास्ट में उस दिवस पर हम लोगों ने एक बहुत बड़ा अचीवमेंट हासिल किया हो इस देश को आजाद करने के लिए, और वो हुआ कि पूर्ण स्वराज दिवस पर हमने कंप्लीट इंडिपेंडेंस घोषित कर दी थी हमारी कांग्रेस ने, राइट। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है जो थोड़ा सा ध्यान में रखना गाइस। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक, अमेरिका का कंपीट्स एक्ट क्या है और इंडिया के लिए उसके क्या महत्व है अमेरिका के कंपीट एक्ट की, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत ध्यान से सुनो। तो United States House of Representatives ने इंट्रोड्यूस किया 2022 के एक कानून को जिसके तहत ये अपॉर्चुनिटीज क्रिएट कर रहे हैं अमेरिका की मैन्युफैक्चरिंग के लिए, टेक्नोलॉजी की फील्ड के लिए और अपनी इकोनॉमिक स्ट्रेंथ को, अपनी आर्थिक।